सुरो की मलिका कहे या स्वरको की ला लतामंगेशकर एक ऐसी शक्सियत थी जिनके जैसा ना कोई था और ना ही कोई होगा हजारों कानों में खुबसूरत आवास का जादू बिखेने वाले ततलामंगेशकर हर पीडी की चाहेती हैं हिंदे सिनिमा के दिगर सिंगर लतामंगेशकर ने आज हमेशा के लिए इस दुनिया को अलविता क्या दिया है लता के निधन की खबर से उनके फैंस के दिल तूट गए हैं लतामंगेशकर ने अपनी सिंदगी में फैंस को कई शांदार सता बहार काने दिये सिंगर ने 13 साल क उम्रे में मराथी फिल्म के लिए अपना सबसे पहला गाना रेकॉर्ड किया था। लटा के अलावा उनकी बहन आशा बोसले भी महान सिंकर स्केलर्स में शुमार की जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं एक बार लटा मंगेशकर पर आरोप था कि वो नहीं चाते थे कि उनकी छोटी बहन आशा को जादा तरीके मिले। और लटा मंगेशकर पर लगे इस आरोप पर उनकी बहन मीना ताई ने आज उत्तक को दिये अपनी पुराने इंटर्व्यू में द लोगो को कुछ तो चाहिए इसका नाम है इसे बनाम करो बाखे कुछ नहीं अब आशा की शादी हो गई है तो हमारे घर में तो आकर नहीं रह सकती थी दोनों बहनों ने कभी एक दूसरे के बारे में बुरा नहीं सोचा दोनों का प्यार अभी भी वैसा ही है लटा मंगेश सब कुछ पा चुकी है लेकिन क्या उनकी कोई हसरत कोई थ्वाइश बाकी रह गए थी इस सवाल के जवाब में मीनाताई ने कहा नहीं सब कुछ तो मिला है उन्हें अभी भी उनका नसीब इतना अच्छा है कि हम लोग सब साथ में हैं लोग कितना भी कुछ भी कहे आशाद पूर हो कई हैं हम लोग सब साथ में हैं और क्या चाहिए एंटर्टेमेंट जगत सजोडी चानकारी से अपडेट राने के हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए